नमस्कार। महात्मा बुद्ध, राजकुमार सिद्धार्थ से महात्मा बुद्ध बन गए ध्यान और योग के बल पर। ध्यान और योग के बल पर अपने शरीर को शुद्ध किया, अपने शरीर को तनाव से दूर किया और पूरे विश्व को एक नई दिशा दी, एक नई राह दी। महात्मा बुद्ध के द्वारा बताए गए रास्ते आज भी आपको जीवन की नई ऊंचाइयों के रास्ते पर ले जाते हैं। महात्मा बुद्ध के वो पांच मंत्र जो आपको स्वस्थ रखेंगे, तनाव से फ्री रखेंगे और जीवन में आगे बढ़ने में आपको मदद मिलेगी। आज buddah purnima है, bhagwan buddah का दिन है आज, और bhagwan buddah ने इस पूरे संसार को एक नई दिशा दी, एक नई राह दी। उनके वो पांच मंत्र क्या हैं ये देखिए आप। bhagwan buddah कहते हैं कि सबसे पहले आप अपना सम्मान करना सीखिए। bhagwan buddah कहते हैं कि बहुत से लोग होते हैं जो अपने खुद का ही सम्मान नहीं करते और फिर दूसरों से एक्सपेक्ट करते हैं कि वो मेरा सम्मान करें, वो मुझे आवभगत करे और वो मुझे रेस्पेक्ट दे। bhagwan buddah कहते हैं कि सबसे पहले आप अपना सम्मान करो। आप एक भी गलत word, don't say single abuse word to you. अपने आप को एक सिंगल वर्ड की गाली मत दो कि मैं ऐसा क्यों हूं, मेरी ऐसी गंदी आदत है, मेरी किस्मत खराब है, मैं बेवकूफ हूं, मैं ऐसा हूं। bhagwan buddah कहते हैं कि अपने आप को ऐसा कभी मत कहें। अपने आप को सम्मान दें और अपने मन में कॉन्फिडेंस रखें। अगर आप खुद का सम्मान करोगे ना तो लोग आपका डेफिनेटली सम्मान करेंगे, रेस्पेक्ट करेंगे। तो पहले खुद सम्मान करो खुद का, फिर लोग आपका करेंगे। सेकंड, bhagwan buddah कहते हैं कि वर्तमान में जिए, प्रेजेंट में जीने की कोशिश करें। bhagwan buddah कहते हैं कि अगर आप भविष्य की चिंताओं को अभी लोगे, भविष्य में क्या होगा, भविष्य में क्या करूंगा, मैं वैसा क्यों करूंगा, bhagwan buddah कहते हैं कि वर्तमान में जीना सीखिए। जो चल रहा है उसको वर्तमान में चलाइए, आगे भविष्य की प्लानिंग ना करें कि मुझे ये क्या होगा वो। अगर आप भविष्य के बारे में सोचोगे ना तो एंजाइटी होगी, तनाव होगी, और तनाव से आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहेगा, आपकी बॉडी पर एक डिफरेंट तरह का इफेक्ट पड़ेगा और वो आपको हार्म करेगा। इसलिए प्रेजेंट में जीना सीखिए। bhagwan buddah कहते हैं अगर आप भविष्य की चिंताएं लोगे ना तो आपको तनाव होगा, एंजाइटी होगी। bhagwan buddah कहते हैं कि धूप, पानी और स्वस्थ आहार लें।
भगवान बुद्ध कहते हैं कि जब तक आपका शरीर स्वस्थ नहीं रहेगा तो आप दूसरों को भी आप अपने साथ नहीं जोड़ पाओगे और आप कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे। भगवान बुद्ध कहते हैं कि शरीर को धूप चाहिए, आप बराबर मात्रा में धूप लें, बराबर मात्रा में पानी लें और बराबर मात्रा में स्वस्थ आहार लें। अगर इन तीनों चीजों को आपने बराबर और कंटिन्यू रखी तो आपका शरीर स्वस्थ रहेगा और आप हमेशा दूसरों से आगे बढ़ते जाओगे। क्योंकि ध्यान रखना, भगवान बुद्ध कहते हैं कि आपका स्वास्थ्य, आपकी बॉडी सबसे पहले है। अगर आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं है ना तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। फोर्थ, भगवान बुद्ध कहते हैं कि ध्यान लगाइए और अच्छा व्यवहार कीजिए लोगों से। भगवान बुद्ध कहते हैं जितना ज्यादा आप ध्यान लगाओगे ना, आपका दिमाग कॉन्सेंट्रेट होगा, एकाग्र होगा और आपकी सोचने की क्षमता बढ़ेगी, आपकी याददाश्त की पावर बढ़ेगी। इसलिए रोज ध्यान लगाइए। भगवान बुद्ध कहते हैं कि आप अच्छा व्यवहार कीजिए लोगों से। जितना ज़्यादा लोगों से अच्छा व्यवहार करोगे, आपका उतना ही ज़्यादा आपका सक्सेस रेट बढ़ता जाएगा। आपकी विनम्रता और आपका बिहेवियर ही लोगों से आप से अट्रैक्ट करवाता है। अगर आपका अच्छा व्यवहार नहीं है, अगर आपका अच्छा बिहेवियर नहीं है, तो लोग आपके साथ नहीं जुड़ेंगे, लोग आपसे दूर भागने की कोशिश करेंगे। तो भगवान बुद्ध कहते हैं कि रोज़ ध्यान लगाइए और अच्छा बिहेवियर लोगों से रखिए, ये आपको आगे ले जाएंगे लाइफ में। भगवान बुद्ध कहते हैं कि अपने शरीर को स्वस्थ रखें। जितना ज़्यादा आपका शरीर स्वस्थ रहेगा ना, तो आप दूसरों से काफ़ी आगे रहेंगे। आपका शरीर ही स्वस्थ नहीं रहेगा और आप तरह-तरह की बीमारियों से गिर जाओगे तो आप वर्क कैसे करोगे? दूसरे स्वस्थ रहेंगे और आप बीमार रहोगे तो आप दूसरों से पीछे चले जाओगे। भगवान बुद्ध कहते हैं कि हमेशा अपने शरीर को स्वस्थ रखना।